जय हिंद मित्रों। इसमें हम द टाइम्स ऑफ इंडिया में एक लेख छपा हुआ है, why so many nations are lining up to join BRICS. क्यों कई सारे देश BRICS में शामिल होने के लिए पंक्तिबद्ध हो गए हैं, लाइन में लगे हुए हैं। अभी BRICS का सम्मेलन हो रहा है साउथ अफ्रीका में, वहाँ पर भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी गए हुए हैं। BRICS में पांच देश हैं, पता ही है, बी से Brazil, Russia, India, China, South Africa. और इसी क्रम में बैठकों का आयोजन भी होता है। जैसे साउथ अफ्रीका में हुआ है इस साल, तो अगले साल होगा BRICS में, फिर उसके अगले साल होगा रशिया में, फिर इंडिया में, फिर चाइना में, फिर साउथ अफ्रीका। इसी क्रम में इसका होता रहता है क्रम। तो इसमें चर्चा किया गया है कि कई सारे देश BRICS में शामिल होने के लिए पंक्तिबद्ध क्यों हैं। इसे लिखे हैं Zorawar Daulet Singh. Zorawar Daulet Singh is a historian and author of Power Shift, India China Relations in a Multipolar World. तो इसके ऑथर भी हैं ये। तो पढ़ते हैं और BRICS के बारे में जानकारियाँ हासिल करते हैं। पहले BRICS के बारे में कुछ जानकारियाँ प्राप्त कर लें, कहीं सादा पेज मिले तो। चलिए यहाँ पे, ओहो हो, यहीं करते हैं। ये सादा पेज, यहाँ साइज़ बड़ा हो रहा है, कोई बात नहीं, साइज़ को हम छोटा भी तो कर सकते हैं, इतना कर लें तो सही है। तो BRICS, गोल्डमैन सैक द्वारा अपनी रिपोर्ट में गढ़ी गई ये संकल्पना विश्व राजनीति में आज सबसे प्रभावशाली समूहों में से एक बन चुकी है। तो देखिए, ये जो BRICS है इसकी संकल्पना कहाँ से आई? तो Goldman Sachs, Goldman Sachs, Goldman Sachs द्वारा अपने रिपोर्ट में गढ़ी गई ये संकल्पना विश्व राजनीति में आज सबसे प्रभावशाली समूहों में से एक बन चुकी है। तो गोल्डमैन सैक ने अपनी एक रिपोर्ट में ब्रिक नाम की संकल्पना को गढ़ा था, BRIC। BRICS अर्थव्यवस्थाएं, अब देखिए मेन बात, तो गोल्डमैन सैक ने इस शब्द को गढ़ा था। BRICS अर्थव्यवस्था दुनिया की इकतालीस प्रतिशत आबादी, पच्चीस प्रतिशत वैश्विक जीडीपी का निर्माण करती हैं।
तो BRICS अर्थव्यवस्था जो है दुनिया की इकतालीस परसेंट आबादी यहाँ रहती है और पच्चीस प्रतिशत जीडीपी का उत्पादन या निर्माण यहाँ पर होता है। तो इकतालीस प्रतिशत जनसंख्या, पच्चीस प्रतिशत जीडीपी में योगदान है। ये देश दक्षिण सहयोग, दक्षिण दक्षिण सहयोग, साउथ साउथ कोऑपरेशन, दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए एक प्रभावशाली दबाव समूह के रूप में स्थापित हुए हैं। ठीक, तो क्या कह सकते, गोल्डमैन सैक द्वारा अपनी रिपोर्ट में गढ़ी गई ये संकल्पना विश्व राजनीति में आज सबसे प्रभावशाली समूहों में से एक बन चुकी है। BRICS अर्थव्यवस्थाएं दुनिया की इकतालीस प्रतिशत आबादी, लगभग पच्चीस प्रतिशत वैश्विक जीडीपी का निर्माण करती हैं। ये देश दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए एक प्रभावशाली दबाव समूह के रूप में स्थापित हुए हैं। BRICS स्वयं को तीन स्तंभों पर केंद्रित मानता है। तो तीन स्तंभ हैं। एक राजनैतिक सुरक्षागत स्तंभ, एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका के ये पांचों देश मिलकर, एशिया के भारत, चीन, रूस, अफ्रीका के दक्षिण अफ्रीका, लैटिन अमेरिका का ब्राज़ील। तो एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका के ये पांचों देश मिलकर क्षेत्रीय और वैश्विक राजनैतिक सुरक्षागत महत्वपूर्ण मुद्दों पर अपनी साझी सोच और रणनीति बनाने का प्रयत्न करते हैं। क्षेत्रीय और वैश्विक राजनैतिक सुरक्षागत महत्वपूर्ण मुद्दों पर अपनी साझी सोच और रणनीति बनाने का प्रयत्न करते हैं। दूसरा, आर्थिक और वित्तीय स्तंभ। ये देश उत्तर दक्षिण विभेद को समाप्त करने और इस संबंध में सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति में अपने अनुभवों और प्रयत्नों से संपूर्ण विकासशील जगत को लाभान्वित करने का प्रयत्न कर रहे हैं। तो आर्थिक सहयोग और वित्तीय स्तंभ में ये देश उत्तर दक्षिण विभेद, नॉर्थ साउथ डिवाइड जो है उसको समाप्त करने और इस संबंध में सतत विकास लक्ष्यों SDG, sustainable development goals की प्रगति में अपने अनुभवों और प्रयत्नों से संपूर्ण विकासशील जगत को लाभान्वित करने का प्रयत्न कर रहे हैं। तीसरा, सांस्कृतिक और पीपल टू पीपल एक्सचेंज। तो पहला सांस्कृतिक, दूसरा आर्थिक, मतलब पहला राजनैतिक, दूसरा आर्थिक और तीसरा सांस्कृतिक, ये तीन स्तंभ हैं।
सांस्कृतिक और पीपल टू पीपल एक्सचेंज में BRICS में भूमंडलीकरण के अनुरूप तीसरी दुनिया के देशों के बीच अंतरक्रिया को भी महत्वपूर्ण माना गया है। इसमें अकादमिक, खेलकूद, पर्यटन, व्यापारिक आदान प्रदान जैसे बिंदु शामिल हैं। ठीक, अब BRICS के समक्ष कुछ कुछ चुनौतियाँ हैं, उसको देख लें। तो फिर से दोहराएँ इसके, इसको अगर तो गोल्डमैन सैक द्वारा अपनी रिपोर्ट, तो गोल्डमैन सैक द्वारा अपने रिपोर्ट में गढ़ी गई ये संकल्पना विश्व राजनीति में आज सबसे प्रभावशाली समूहों में से एक है। BRICS अर्थव्यवस्थाएँ दुनिया की 41 प्रतिशत आबादी, लगभग 25 प्रतिशत वैश्विक जीडीपी का निर्माण करती हैं। ये देश दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए एक प्रभावशाली दब, दबाव समूह के रूप में स्थापित हुए हैं। BRICS स्वयं को तीन स्तंभों पर केंद्रित मानता है। राजनैतिक सुरक्षागत स्तंभ, एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका की ये पाँचों देश मिलकर क्षेत्रीय और वैश्विक राजनैतिक सुरक्षागत महत्वपूर्ण मुद्दों पर अपनी साझी सोच और रणनीति बनाने का प्रयत्न करते हैं। दूसरा, आर्थिक और वित्तीय स्तंभ, ये देश उत्तर दक्षिण विभेद को समाप्त करने और इस संबंध में सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति में अपने अनुभवों और प्रयत्नों से संपूर्ण विकासशील जगत को लाभान्वित करने का प्रयत्न कर रहे हैं। तीसरा, सांस्कृतिक और people to people exchange. BRICS में भूमंडलीकरण के अनुरूप तीसरी दुनिया के देशों के बीच अंतरक्रिया को भी महत्वपूर्ण माना गया है। इसमें अकादमिक, खेलकूद, पर्यटन, व्यापारिक आदान प्रदान जैसे बिंदु शामिल हैं। अब देखते हैं BRICS की चुनौतियाँ क्या हैं। BRICS की सबसे बड़ी विशेषता यह मानी गई है, मानी गई कि यह पहला वैश्विक स्तर पर प्रभावी राजनैतिक प्रयोग था जिसमें पश्चिमी जगत के किसी शक्तिशाली देश को शामिल नहीं किया गया और भारत, चीन जैसे संघर्षशील देश इसमें एक साथ जुड़े। इसी पृष्ठभूमि में BRICS के सामने आज सबसे बड़ी चुनौती है चीन, रूस और भारत का समूह के क्रियाकलाप को लेकर अलग-अलग नजरिया रखना। ये फिर से BRICS की सबसे बड़ी विशेषता यह मानी गई कि यह पहला यह पहला वैश्विक स्तर पर प्रभावी राजनैतिक प्रयोग था जिसमें पश्चिमी जगत, वेस्टर्न वर्ल्ड के किसी शक्तिशाली देश को शामिल नहीं किया गया और भारत, चीन जैसे संघर्षशील देश इसमें एक साथ जुड़े। इसी पृष्ठभूमि में BRICS के सामने आज सबसे बड़ी चुनौती है चीन, रूस और भारत का समूह के क्रियाकलाप को लेकर अलग-अलग नजरिया रखना।
रूस BRICS को प्रमुखता राजनैतिक सुरक्षागत उद्देश्यों से देखता है, विशेषकर 2014 के बाद पश्चिमी देशों द्वारा उसे अलग थलग करके उसके विरुद्ध प्रतिबंधों की राजनीति चलाए जाने के परिणामस्वरूप वो BRICS को अपनी पहचान के रूप में पश्चिमी, पश्चिम के सामने रखना चाहता है। तो रूस की क्या चुनौती है, क्या, क्या चुनौती पैदा कर रहा है कि वह BRICS को केवल राजनैतिक और सुरक्षागत संस्था के रूप में देखता है। फिर से पढ़ लें, रूस BRICS को प्रमुखतः राजनैतिक सुरक्षागत उद्देश्यों से देखता है, विशेषकर 2014 जब क्रीमिया पर आक्रमण करके जीत लिया था रूस ने, तो तो जब क्रीमिया को जीत लिया तो जो पश्चिमी जगत है उसने रूस का आ, कई सारे प्रतिबंध लगाए उसके ऊपर, तो उसके बाद से उसको लगा कि हम आ, अपनी जो पैठ है वो BRICS में बनाएँ। तो रूस BRICS को प्रमुखता राजनैतिक सुरक्षागत उद्देश्यों से देखता है, विशेषकर 2014 के बाद पश्चिमी देशों द्वारा उसे अलग थलग करके उसके विरुद्ध प्रतिबंधों की राजनीति चलाए जाने के परिणामस्वरूप वो BRICS को अपनी पहचान के रूप में पश्चिम के सामने रखना चाहता है। चीन, अब चीन का नंबर आ गया। चीन का BRICS को लेकर रुझान प्रमुखतः इस बात पर केंद्रित है कि वो इसके माध्यम से तीसरी दुनिया के नेतृत्वकर्ता के रूप में उभरे। तो तीसरी दुनिया का नेतृत्वकर्ता, नेतृत्वकर्ता या हम कह लें कि नेता बनना चाहता है इस BRICS के माध्यम से। चीन का BRICS को लेकर रुझान प्रमुखतः इस बात पर केंद्रित है कि वो इसके माध्यम से तीसरी दुनिया के नेतृत्वकर्ता के रूप में उभरे। साथ ही वो ब्रेटन वुड्स संस्थाओं के समानांतर अपने नेतृत्व में एक वैकल्पिक व्यवस्था के रूप में भी इसे आगे बढ़ाना चाहता है। ठीक है, फिर भारत का नंबर, भारत चीन और रूस से अलग वास्तविक अर्थों में तीसरी दुनिया के मुद्दों पर केंद्रित रहते हुए तीनों स्तंभों के अनुरूप दक्षिण दक्षिण सहयोग के सफल मंच के रूप में इसमें अपनी भूमिका का निर्वहन करना चाहता है। तो भारत का उद्देश्य क्या है कि राजनैतिक और सुरक्षागत, आर्थिक और वित्तीय, और तीसरा सांस्कृतिक और पीपल टू पीपल एक्सचेंज, इन तीनों पर मिलजुल करके काम करें और दक्षिण दक्षिण सहयोग पर काम करें, वैश्विक दक्ष जो ग्लोबल साउथ की अवधारणा है उस पर कार्य करें और विकासशील देशों का नेतृत्व करें, अफ्रीका का नेतृत्व करें। यह उद्देश्य भारत का है।
हालिया समय में BRICS के विस्तार को लेकर भी देशों के बीच मतभेद उभरे हैं और इसी से संबंधित ये आर्टिकल हम पढ़ेंगे अभी। हालिया समय में BRICS के विस्तार को लेकर भी देशों के बीच मतभेद उभरे हैं। यहाँ समस्या ये है कि BRICS प्लस के लिए किन मार्गदर्शक सिद्धांतों का पालन हो, इस पर अंतिम सहमति नहीं बन पा रही है। अनौपचारिक चर्चाओं में C I V E T civet देशों का दावा विस्तार में सबसे प्रभावी माना जा रहा है। अब एक संस्था है इबसा। इबसा हम देखते हैं क्या उदाहरण है। I B S A, I B S A. G seven की बैठकों में दुनिया के अन्य उभरते हुए देशों को शामिल होने के लिए बुलाया जाने लगा। ठीक है, जो जी सेवन है उसमें सात देशों के अलावा अन्य अर्थव्यवस्थाओं को भी बुलाया जाने लगा। इन्हें आउटरीच कंट्री कहा गया। जो अन्य लोगों को बुलाया गया इस बैठक में उन्हें आउटरीच कंट्री कहा गया। भारत, ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका, भारत, ब्राज़ील और South Africa, IBS, South Africa तो ऐसे आईबीएस से, अच्छा ये है आईबीएस तो इंडिया, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, तो ये मिलकर बन गए इब्सा। भारत, ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका इसमें शामिल थे। किसमें? आउटरीच कंट्री में। इसी कारण इन तीनों ने मिलकर ये तय आ, किया कि हमें जी थ्री के रूप में इब्सा का गठन करना चाहिए। 2003 में, कब? 2003 में ब्राज़ीलिया उद्घोषणा से ये अस्तित्व में आ गया। इब्सा रणनीतिक रूप से तीन मुद्दों पर केंद्रित प्रयोग है। इब्सा तीन मुद्दों पर केंद्रित, इब्सा रणनीतिक रूप से तीन मुद्दों पर केंद्रित प्रयोग है। इब्सा के बारे में फिर से, जी सेवन की बैठकों में अन्य देशों को भी बुलाया जाने लगा, उन्हें आउटरीच कंट्री कहा जाता है। भारत, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका इनमें शामिल थे, आउटरीच कंट्री में शामिल थे। इन तीनों ने सलाह किया कि हम तीनों को मिला करके जी थ्री बना लें और ब्राज़ीलिया उद्घोषणा में 2003 में जी थ्री नाम का संगठन बना भी लिया गया। इब्सा का जो उद्देश्य है, मतलब किन मुद्दों पर वो अपने बातों को रखना चाहते हैं, तो तीन मुद्दे हैं। पहला, ये तीनों देश प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर गुटनिरपेक्षता की संस्कृति के अनुरूप तीसरी दुनिया के हितों को केंद्र में रखकर वैचारिक समन्वय और एकीकृत रणनीति बनाने का प्रयत्न करते हैं। फिर से, ये तीनों देश प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर गुट निरपेक्षता की संस्कृति के अनुरूप तीसरी दुनिया के हितों को केंद्र में रखकर वैचारिक समन्वय और एकीकृत रणनीति बनाने का प्रयत्न करते हैं। फिर से, ये तीनों देश प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर गुटनिरपेक्षता की संस्कृति के अनुरूप तीसरी दुनिया के हितों को केंद्र में रखकर वैचारिक समन्वय और एकीकृत रणनीति बनाने का प्रयत्न करते हैं। दूसरा, ये विभिन्न मुद्दों पर एक दूसरे के साथ मिलकर संयुक्त कार्यबलों, विशेषज्ञ समूहों आदि के माध्यम से अपने अपने देशों में आर्थिक, प्रौद्योगिकीय और सामाजिक प्रयत्नों को संचालित करते हैं। फिर से, ये विभिन्न मुद्दों पर एक दूसरे के साथ मिलकर संयुक्त कार्यबलों, विशेषज्ञ समूहों आदि के माध्यम से अपने अपने देशों में आर्थिक, प्रौद्योगिकीय और सामाजिक प्रयत्नों को संचालित करते हैं। तीसरा, अपने अनुभवों के आधार पर समूची तीसरी दुनिया के लिए केंद्रित प्रयत्नों को संपन्न करते हैं। इब्सा के संदर्भ में सबसे बड़ी चर्चा ये रही है कि BRICS के बनने के बाद इस समूह की अलग से क्या आवश्यकता है। इस विषय पर भारत ये स्पष्ट राय रखता है कि BRICS के समानांतर इब्सा एक बहुत महत्वपूर्ण प्रासंगिकता रखता है। और प्रासंगिकता क्यों रखता है? क्योंकि ये तीनों देश जो हैं वो लोकतंत्र, डेमोक्रेसी और उससे जुड़े मूल्यों के आधार पर ऐसा साझा इतिहास रखते रहे हैं जो उन्हें समकालीन विश्व राजनीति में कई जटिल मुद्दों पर मिलकर काम करने को प्रेरित करता है। तो डेमोक्रेसी है, रूस में और चीन में लोकतंत्र नहीं है। ये तीनों बहुलतावादी यानी प्लूरलिज्म यानी प्लूरलिस्टिक कंट्री हैं, बहुलतावादी समाज या डाइवर्सिटी डाइवर्सिफाइड सोसाइटी हैं, बहुलतावादी समाज हैं जहां बहुधार्मिक, बहुभाषी, बहुनिर्जातीय परंपराओं का सम्मान मिलता है। आधुनिक विश्व राजनीति में गुट निरपेक्षता इनके साझे संघर्ष की भी प्रमाण रही है। आज के समय में कई ऐसे मुद्दे जिन पर BRICS में अंतर्विरोध बन सकता है, लेकिन इब्सा में उन पर आम सहमति देखी जाती है। उदाहरण के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ सुधारों को लेकर ये तीनों एक राय हैं, लेकिन BRICS में चीन इस विषय पर नकारात्मक सोच रखता है। बोल्सा फैमिलिया जैसा कार्यक्रम इस समूह की प्रासंगिकता का एक और उदाहरण है।
ब्राज़ील के इस राष्ट्रीय अभियान ने भारत को अपने देश में डीबीटी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र जैसा कार्यक्रम चलाने के लिए प्रेरित किया। तो बोल्सा फैमिलिया। तो एक चीज़ और देख लें, क्योंकि BRICS से संबंधित प्रासंगिक कथन है, मतलब आ, मुद्दा है। ग्लोबल साउथ जनवरी 2023 में भारत के नेतृत्व में आयोजित ग्लोबल साउथ समिट के महत्वपूर्ण निष्कर्षों और इस संबंध में भारतीय रणनीति को भी स्पष्ट करें। तो ग्लोबल साउथ का समिट हुआ है जनवरी 2023 में, जिसमें भारत ने नेतृत्व किया है। तो उसका क्या निष्कर्ष है और ये भारतीय रणनीति क्या है इसके संबंध में, उसको पढ़ते हैं थोड़ा सा। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता वाले वर्ष में भारत ने अपनी रणनीति ही यह बनाई है कि वो इस समूह से बाहर के सभी विकासशील देशों की आवाज़ को जी ट्वेंटी के मंच पर रखेगा और इसीलिए ये ग्लोबल साउथ समिट आयोजित हुई। ठीक है, भारत ने इसमें आर फोर की रणनीति को रखा, जिसके अनुसार विकासशील देशों की अपेक्षाओं और चिंताओं के अनुरूप जी ट्वेंटी को अपनी प्रतिक्रिया रेस्पॉन्ड देनी होगी। जी ट्वेंटी को इस बात को मान्यता देनी होगी कि महत्वपूर्ण वैश्विक समस्याओं के संदर्भ में क्या सिद्धांत और रणनीतियाँ स्वीकार की गई हैं। उदाहरण के लिए जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में सी बी डी आर के सिद्धांत को हर हाल में अपनाना होगा। C B D R means contribution contribution difference छोड़िए, सी बी डी आर की रणनीति अपनानी होगी। जी ट्वेंटी को रोल मॉडल की तरह अंतर्राष्ट्रीय कानूनों, मूल्यों और सिद्धांतों का विभिन्न क्षेत्रों में सम्मान, रेस्पेक्ट भी हर हाल में करवाना करना होगा। रेस्पॉन्ड, रेस्पेक्ट। जल्द से जल्द अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के लोकतांत्रिकरण को भी पूरा करना होगा। भारत इस समय एफ थ्री संकट को तीसरी दुनिया के लिए सबसे बड़ी चुनौती मानते हुए अपनी अध्यक्षता के दौरान इस मुद्दे पर सर्वाधिक बल देने की घोषणा भी करता है। एक और देखें कि जी ट्वेंटी के अध्यक्ष के रूप में भारत की प्राथमिकताओं और तत्संबंधी रणनीतियों की भी चर्चा करें। भारत ने वसुधैव कुटुंबकम की मूल प्रेरणा से one earth one family one future, one earth one family one future का संकल्प दिया है। भारत पहली बार जी ट्वेंटी में उन देशों की आवाज़ उठाना चाहता है जो इस समूह में शामिल नहीं हैं। भारत ने विषयगत तौर पर जलवायु परिवर्तन से संबंधित आर्थिक सहायता को लेकर उत्पन्न गतिरोध, क्रिप्टो परिसंपत्तियों को लेकर विभिन्न देशों के बीच समन्वय, आर्थिक गतिविधियों में ऊर्जा क्षेत्र में आ रहे आमूलचूल बदलाव और विकेंद्रीकृत विकास के संदर्भ में स्वयं सहायता समूहों के अंतर्गत महिलाओं को केंद्र में रखकर विकास की संभावनाओं को निर्मित करना भारत द्वारा चिन्हित प्रमुख तकनीकी मुद्दे होंगे। इंगेजमेंट समूहों के संदर्भ में भारत जी ट्वेंटी को अपनी तरफ से एक योगदान स्टार्टअप समूह के रूप में देना चाहता है, क्योंकि भारत स्वयं दुनिया में स्टार्टअप का एक वैश्विक केंद्र बनकर उभरा है। अब आते हैं इस आर्टिकल पर। ये हो गया पृष्ठभूमि आर्टिकल का। देखिए, Bretton Woods, the idea of an alternative multilateral economic organization like BRICS came from a belief in the late 2000s that the Bretton Woods institutions were unable to cope with the scale and complexity of the post-Cold War geo-economic landscape that had seen the rise of new economic centers. तो कोल्ड वार के समाप्त होने के बाद नए-नए आर्थिक केंद्र उभरे, जैसे भारत, क्योंकि, अ, कोल्ड वार के समाप्ति के साथ ही भारत में भी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन की पॉलिसी आई थी। अ, चाइना ने 1979 से I think open door policy की नीति अपना रखी थी। रसिया भी उस समय एक अलग मुल्क बन चुका था। Western led institutions had also become hostage to narrow geopolitical calculations and lacked the vision to co-opt major non-Western powers as equal stakeholders at the high table. Then came the 2008 global financial crisis. It soon became apparent that the US was losing the capacity and will to write the next chapter on globalization. BRICS, an acronym for Brazil, Russia, India, China and South Africa, emerged as a stabilizer as well as potential challenger to the old US designed regime, and the first summit was held in 2009.
First summit was held in 2009. With its 15th summit set to be built, set to be held in Johannesburg from 22 to 24 August, expansion is expected to be on the agenda. The proof that things are not quite working in the West-led model is the fact that dozens of the countries, including Saudi Arabia, Argentina, Egypt, are lining up to join BRICS. There is a uh, palpable demand across the global south for responsive governance institutions that are not handmaidens of a single major power or bloc. BRICS' weakness that it lacks the cohesiveness of the West and that its members are not part of a common security or civilizational community is actually its main virtue over the long term. The norm of equality has been enshrined as a conscious antithesis to the hierarchical Bretton Woods format. India bought into this process precisely because it is based on democratic governance structures. We can point to three contributions of BRICS to the world. The first is normative power. While the majority of the world economic economies, including BRICS mem- members, would like to increase their engagement with globalization and with the West, they want to pursue this without having to change their political system, culture, domestic policies, foreign policies, or civilizational identity in the process. BRICS legiti- uh, legitimizes such an inclusive globalization model. In this sense, BRICS is not revolutionary in its world order outlook at all. It is merely seeking to buttress the concept of sovereignty and free will in international relations. The strings attached approach of Western geoeconomic engagement is being resoundingly rejected by the world. Second, the most visible success for BRICS at an economic level has been the founding of the New Development Bank in 2014. Since its launch, the NDB has financed almost 100 projects with uh, 34 uh, billion dollar, mainly in core infrastructure sectors, water, transportation, clean energy, digital, etc. That do not typically attract conventional forms of credit. Expanding the bank's membership and hence its capital base will widen the development finance role of BRICS over time. According to one study, by the mid 2030s, the NDB could reach a loan stock of 350 billion US dollar, exceeding World Bank finance. Another press- uh, pressing issue that BRICS has been vocal about for years is the need for a sustainable global financial architecture that can support a trading and investment system of interdependence that is not dependent on single currency. The Ukraine war, or rather the Western responses to it, has finally brought home the systematic risk in persisting with the old framework. Not only are countries that seek to voluntarily engage in a variety of commercial, energy, and financial transactions being held hostage, the stability of the entire economic system is being jeopardized by the policy of single power. This is an unacceptable and unsustainable state of affairs, especially if we are taking talking about a multipolar world order. Therefore, devising means to insulate and protect economic interdependence is now a common strategic objective for BRICS. The other big shock to BRICS has been the US attempt to illegally freezes $300 billion in Russian foreign currency reserves held in US Treasury bonds. The US Treasury Secretary recently admitted, We have on this small scale seized assets, but there are certainly legal challenges in doing more than that. But the damage has been done. India, China, and dozens of other countries who invest heavily in US government bonds and park their gold reserves overseas must now reckon with the prospect of their sovereign assets being frozen or forfeited in a future crisis scenario. As Russia's foreign minister Sergei Lavrov remarked last month, there is a desire by all BRICS members to develop financial mechanisms that secure them from the arbitrariness of any external player. He also clarified there are many ideas on how to achieve this.
If the 2008 global financial crisis was the initial impetus of BRICS, the ripple effects of the Ukrainian war have been a turning point. The US weaponization of public goods has alarmed even those states not hostile to the West for the necessity of a truly inclusive globalization. BRICS is poised to play a vital role in the evolution of this process.